Redmi Note 11, 11T, 11S या कोई और मॉडल है तो उसके अंदर आप caller ID spam protection को किस तरीके से इनेबल कर सकते हो। यानी कि आप अपने फ़ोन के अंदर ये सेटिंग करना चाहते हो कि मेरे पास कोई भी fraud call करे तो मेरे को साफ साफ पता लग जाए fraud call है, जैसे ट्रू कॉलर में होता है। बंदे fraud call को शो करने के लिए, जैसे कि ट्रू कॉलर में हमको साफ साफ बता दिया जाता है कि हमारा ये fraud call है, कंपनी से आता है, वहाँ पर स्पैम लिखा जाता है, fraud call आता है, स्पैम लिखा जाता है। लेकिन आप अपने फ़ोन के अंदर विदाउट किसी ट्रू कॉलर के, विदाउट किसी एप्लीकेशन से आप अपने फ़ोन के अंदर वो वाली सेटिंग कर सकते हो। अगर आपको कोई fraud call कर रहा है तो आपको साफ साफ पता लग जाएगा ये बंदा fraud call कर रहा है। तो उसके लिए आपको करना है, यहाँ पर डायलर पे टैप कर लेना है। किसी भी इंटरफेस पे हो गए, ठीक है, चाहे रिसेंट वाले पे हो गए, आपको सेटिंग का आइकन मिल जाएगा, इस पर टैप कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन होगा caller ID spam, इस पर आपको टैप करना है। तो यहाँ पर आपको ये इनेबल कर लेना है, see caller ID spam ID identification business and यहाँ पर स्पैम नंबर, यानी कि जिसका भी नंबर आइडेंटिफिकेशन होगा उसका कॉल आपके पास नहीं आएगा। यानी कि हम अपनी सिम लेने जाते हैं तो हम अपनी सिम की जब भी लेते हैं हम पूरी आईडी अपनी वेरीफाई करवाते हैं। अगर कोई बंदा बिना सिम के, बिना किसी प्रूफ के अपनी आईडी लेके आता है, फ्रॉड आईडी सिम लेके आता है, तो वहाँ पर उस बंदे को पता लग जाता है कि ये जो बंदा है ये फ्रॉड काम के लिए हमारी सिम का यूज़ करेगा, और जो कि हमारा सिम प्रोवाइडर होता है उसको पता लग जाएगा ये आईडी हमारे पर वो सिम प्रोवाइडर में सेव ही नहीं है, ये आईडी ये बंदा तो कॉल कर रहा है इसकी आईडी हमारे पास ऐड ही नहीं है, तो उसके कॉल को ऑटोमेटिकली ब्लॉक कर दिया जाएगा। या आपके ये ऑन है, अगर आपके पास कॉल आता है तो वहाँ पर आपका ये ऑप्शन हो जाएगा स्पैम का, ठीक है, वहाँ पर स्पैम लिखा हुआ आ जाएगा, तो आप समझ जाना कि ये fraud call है। तो इसी तरीके से अपने फ़ोन के अंदर caller ID spam protection को इनेबल कर सकते हो। अगर वीडियो से तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।